गांव के एक छोटे से घर में रहने वाला राहुल साधारण परिवार का एक होनहार छात्र था। उसके माता पिता मेहनत मजदूरी करके परिवार का गुजारा करते थे, पर राहुल के सपनों में ऊंचाई छूने की चाहत थी। उसने बोर्ड परीक्षा में अच्छे अंक लाने का लक्ष्य बनाया था ताकि वह अपने परिवार और गांव का नाम रोशन कर सके। राहुल के पास पढ़ाई के लिए सुविधाएं नहीं थीं, न ही उसके पास अच्छे नोट्स थे, न ही पढ़ाई के लिए किसी प्रकार की ट्यूशन। शाम होते ही घर में अंधेरा हो जाता था, लेकिन राहुल ने हार नहीं मानी। वह एक पुरानी लालटेन की रोशनी में रात रात भर पढ़ाई करता था। कभी कभी उसे पगडंडी से दूर जाकर पेड़ के नीचे बैठकर पढ़ाई करनी पड़ती थी ताकि शांति से ध्यान लगा सके। राहुल का संघर्ष और मेहनत रंग लाई। उसने अपने आत्मविश्वास और दृढ़ संकल्प के सहारे कठिन परिस्थितियों को पार किया। बोर्ड परीक्षा के परिणाम के दिन जब उसके 90 परसेंट से अधिक अंक आए तो पूरे गांव में खुशी की लहर दौड़ गई। राहुल ने साबित कर दिया कि सपनों को पूरा करने के लिए संसाधन नहीं, बल्कि कड़ी मेहनत और जज्बा होना चाहिए। आज राहुल अपने गांव के बच्चों के लिए प्रेरणा बन गया है। उसकी कहानी बताती है कि मेहनत और आत्मविश्वास के साथ हर कठिनाई को पार किया जा सकता है।